सब्सक्राइब कीजिए टेक ओनलाइन जोब यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने कि एक बड़ी खाबर निकल कर आई लिए खाबर है जो उपन बोड की तरसे निकल कर आये है जहां पर आप लोगों को पता ही होगा और कि उपन बोड के पूरे के पूरे एक्जाम पोस्ट मेड़े कर दिये गए थे लोग डाउनके करन यहाँ पे अभी इसके उपर एक बड़ा फैसला लिया है सरकार ने जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने बाला हूँ कि आपके एक्जाम होगे या नहीं सरकार ने से बड़ा फैसला लिए जैसा कि आप लोगों को पताएगा कि सबी स्टेट में हर सरकार दस्वी और बार्वी जात्रों के प्रिक्षा पर एक बड़ा फैसला ले रही है जैसे कि हरयाना बोड ने फैसला लिया है कि दस्वी और बार्वी जात्रों के बच्चे वए एक्जाम नहीं होगे पंजाब बोर्ड ने लिया है, सीबियसी बोर्ड ने लिया है, एमपी बोर्ड ने, काफी बोर्ड ने फैसला लिया है, अगर आप किसी और बोर्ड से हैं तो कमेंट करके जूबत आए, यहाँ पर मैं आज बात करने बाला हूँ, ओपन बोर्ड की जिसको N.I.O.S. के नाम से जाना जाता है, National Institute of Open School की तरफ से यह प्रेट निकल करा है कि आपके बच्चे हुए एक्जाम होगे या नहीं, तो यहाँ पे सरकार ने इसके ओपर एक बड़ा फैसला लिया है कि इस पर एक मीटिंग होगी, आपके एक्जाम को लेकर कि आपकी एक्जाम लेने चाहिए या और इसमें ये भी देखा जाएगा कि किस चातर ने कितने साल से वो कर रहा है, दसवी अब आर्मी, कईयों को तीन-तीन साल हो जाते हैं, दो-दो साल हो जाते हैं, तो उनके उपर खास दोर से सरकार नज़र रखेगी और उनके लिए गुड नियूस भी आ सकती है, सरकार ने चाहिए आपको अपडेट देना जरूरी है, तो हम करते हैं कलका इंतजार की कलको के आपडेट आएगा, इसके लिए अगर आपको वीडियो चलगा, वीडियो को लाइक और चैनल कर दीजिए सस्क्राइब, और आप कौन सी स्टेट से ये वीडियो देख रहे हो, कौन से ब वोचिंग जय हिंद बंदे मात्तरम